हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम फिर से एक नई रेसिपी के साथ आए हुए हैं। लड्डू खाना तो फ्रेंड्स सबको बहुत ही पसंद होता है, तो आज हम लड्डू के लिए भूरा बनाएंगे, वो भी होममेड और बहुत ही जल्दी बनने वाला। तो बिल्कुल भी इसमें गुठलियाँ नहीं रहेंगी, एकदम खिले खिले से। देखिए, इसे तगार भी कहते हैं और बूरा भी कहते हैं। तो आज हम फ्रेश घर पे अपने बना के आपको दिखाएंगे। तो इसके लिए हमने लिया है 2 कटोरी शक्कर। मेज़रमेंट एक बराबर रखिएगा। 1 चम्मच घी लिया है, इसी चम्मच से हमने 1 चम्मच घी लिया है। और जिस कटोरी से हमने शक्कर लिया है वही कटोरी है, आधी कटोरी हमने पानी लिया है। तो पहले हम कढ़ाई गरम कर लेते हैं, उसमें दोनों कटोरी के शक्कर हम डाल देते हैं। शक्कर लगभग 250 ग्राम है और इसी कटोरी से आधी कटोरी हम इसमें पानी डालेंगे। इसका हमें चाशनी नहीं बनाना है, हमें भूरा बनाना है। तो लगातार इसे हमें चलाते रहना है, नहीं तो ये तले में चिपक जाएगा शक्कर। तो देखिए, बहुत ही आसानी से ये मेल्ट होने लगता है और बहुत ही जल्दी बनता है। तो गैस का फ्लेम हाई करेंगे और हाई फ्लेम पे ही इसे हमें कंटिन्यू चलाते रहना है, बिल्कुल भी इसे छोड़ना नहीं है। बहुत ही जल्दी ये बन के तैयार होगा। अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। तो देखिए, हमारा शक्कर लगभग मेल्ट हो चुका है, बहुत जल्दी बन के तैयार होने वाला है। तो फुल वॉच कीजिएगा। तो देखिए, लगभग हमारा शक्कर कितने अच्छे से मेल्ट होने लगा है और चाशनी भी धीरे-धीरे गाढ़ी होने लगी है। तो इसी तरीके से देखिए, हमें कलची से लगातार इसे चलाते रहना है। और अगर इसमें आपको बिल्कुल भी कचरा ऐसे कुछ गंदा नज़र आए तो उसमें आप 2 ड्रॉप दूध के डाल दीजिएगा, तो जो गंदा होगा वो ऊपर आ जाएगा। तो हमारा शक्कर बिल्कुल एकदम अच्छे से साफ़ था, तो हमने दूध नहीं डाला है। तो इसी स्टेज पे हम जो 1 चम्मच घी रखे हुए थे उसे डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इससे क्या होगा कि जो हमारा भूरा है वो एकदम खिला खिला बनेगा, एकदम वाइट शाइनी बनेगा। तो अच्छे से हम इसे मिक्स करेंगे और धीमी आंच नहीं करनी है, हाई फ्लेम पे हमें इसे बॉईल करना है। तो गैस का फ्लेम तेज़ ही रखना है। इसी स्टेज पे आप गुलाब इसेंस भी डाल सकते हो, जो रोज़ इसेंस होता है, उससे खुशबू और भी अच्छी आएगी और खाने में भी अच्छा लगेगा। लेकिन हमने इसमें यूज नहीं किया है, मेरे पास नहीं था तो हमने रोज़ इसेंस नहीं डाला है। तो देखिए, कढ़ाई के जो साइड में हमारे लगभग तगार बनने के स्टेज पे है, तो साइड में किनारों में ये सूखने लगा है तगार, तो अब हम इसे गैस बंद करेंगे और बहुत ही जल्दी देखिए कलची से भी हम खुरच के दिखा रहे हैं। अब लगभग हमारा तगार बनके तैयार होगा। इसे हमें लगातार चलाते रहना है और अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे हमें ठंडा करना है। देखिए हमने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। इसके जो बबल्स हैं उसे हमें लगातार चलाते रहना है, नहीं तो ये बहुत जल्दी ये जम के तैयार हो जाता है। तो इसका हमें भूरा बनाना है। इसी तरीके से देखिए बहुत जल्दी ये सूखने लगा है। पूरे आप वीडियो देखिएगा तभी आपका भी जो तगार बूरा है ना वो बहुत ही मज़ेदार बनेगा। और इससे आप बेसन के लड्डू बनाइए, सूजी के लड्डू बनाइए, पेड़े बनाइए, बहुत ही अच्छे बन के तैयार होंगे। जो बाज़ार में मिलते हैं मूंग दाल के लड्डू, उसमें इसी शक्कर का यूज़ किया जाता है तगार का। तो लगभग देखिए कितने अच्छे से ये सूखने लगा है। फटाफट से इसे हमें चलाते रहना है। देखिए इसका कलर भी कितना शाइनी आया हुआ है। अब हम आराम से इसे ठंडा करेंगे। बैठ के इसे फटाफट से हमें इसे मिक्स करना है और बिल्कुल भी इसे लापरवाही नहीं करेंगे, नहीं तो ये क्या होगा कि इसमें जो हमें बूरा बनाना है, खिला खिला बनाना है, तो इसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी, तो वो जल्दी फूटेंगी नहीं। फिर से आपको पतला करना पड़ेगा, गरम करेंगे तो वो फिर से वो ख़राब हो जाएगा, अच्छा नहीं लगेगा खाने में। तो देखिए लगभग ये कितने अच्छे से ये सूखने लगा है। इसका कलर भी देखिए। इसी तरीके से हमें कलछी से चलाते रहना है। बहुत जल्दी ये ठंडा होके तैयार होगा। देखते रहिएगा, फुल वॉच कीजिएगा। इसका कलर देखिए।
What you gonna do? I don't wanna be the one who just keeps on chasing you, baby. Don't you know it's true? I'm not like the other girls, baby. Don't get it confused. You gotta work to call me your own. Ain't no doubt about it. Don't call me up when you feel alone. 'Cause I can't do without it. Tell me, tell me what's the move? I can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me that you want me to. Oh, I'm starting You get bored, slow in motion. I need more. I'm not your ordinary girl, no. I'm not your ordinary girl, no. Cause I know I
देखिए फाइनली हमारा तगार भूरा बनके तैयार हो गया, एकदम खिले खिले। इसे कटोरी में सर्व कर लेते हैं। फिर इसी तरीके से फ्रेंड्स नई नई रेसिपी के साथ आते रहेंगे। तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.